स्टूडेंट्स, आज हम बायोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की चर्चा करेंगे जो GIC lecturer, TGT, PGT आदि के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। तो यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ है कि ट्रैकिया, लैरिंक्स और ब्रोंकाई में कचाभ उपास्थि पाई जाती हैं। ठीक, ट्रैकिया, लैरिंक्स और ब्रोंकाई में काचाभ उपास्थि पाई जाती है। और इधर की तरफ ये पॉइंट लिखा है कि मानव रक्त में एरिथ्रोसाइट्स की संख्या पाँच मिलियन एमएम क्यूब होती है। ठीक, पाँच मिलियन एमएम क्यूब होती है मानव रक्त में एरिथ्रोसाइट्स की संख्या। एरिथ्रोसाइट्स का मतलब होता है आरबीसी। ठीक, यहां पर एक ये फार्मूला लिखा हुआ है, अभी इसकी चर्चा करेंगे। यहां पर पॉइंट है कि रीनल कर्पस्कलस, मतलब रीनल कर्पस्कलस ये जो होता है ये क्या है, तो ये नेफ्रॉन्स इनिशियल फिल्टरिंग कंपोनेंट होता है। मतलब नेफ्रॉन का प्रारंभिक ये फिल्टरिंग कंपोनेंट होता है, मतलब इसके द्वारा ही फिल्टर की प्रक्रिया होती है वृक्क में, तो रीनल कर्पस्कलस कहते हैं इसको। नेक्स्ट है लेस डायमीटर। अब वृक्क के ही क्वेश्चन है यहां पर, किडनी के ही, कि लेस डायमीटर मतलब कम व्यास किसका होता है, तो एफरेंट आर्टेरियोल का होता है। इसी का एक साथी है अफरेंट आर्टेरियोल, उसका जो व्यास होता है वो क्या होता है, वो अधिक होता है। ठीक, इफरेंट से अफरेंट का व्यास अधिक होता है, उसकी स्पेलिंग ए से चालू होती है और इसकी स्पेलिंग ई से है। तो लेस डायमीटर किसका होगा, इफरेंट आर्टेरियोल का होगा। पीसीटी लाइज इन, पीसीटी कहां पर मिलता है, तो आपको पता होगा कि वृक्क में दो भाग होते हैं, कार्टेक्स और मेड्यूला। तो कार्टेक्स में मिलता है पीसीटी की मेड्यूला में मिलता है, तो पीसीटी जो होता है वो कार्टेक्स पार्ट में मिलता है। ठीक, वृक्क के कार्टेक्स पार्ट पर मिलता है। और ये पीसीटी किसका भाग है, ये वृक्क नलिका का भाग है। ठीक, पूरा नाम इसका क्या है, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, और हिंदी में इसको समीपस्थ कुंडलित नलिका कहते हैं। पीसीटी लाइंड बाय, पीसीटी किसके द्वारा लाइंड होती है, मतलब अस्त्रित रहती है, तो सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम के द्वारा। पीसीटी जो होती है वो सिंपल क्यूबॉइडल एपिथेलियम के द्वारा लाइंड होती है। Loop of Henle lies in, पता है वृक्क नलिका पर, वृक्क नलिका पर हेनले लूप मिलता है या लूप ऑफ हेनले मिलता है, तो ये कहां पर मिलेगा, वृक्क में कहां पर मिलेगा? वृक्क नलिका में तो है हेनले लूप, लेकिन वृक्क में कहां पर रहता है? तो ये मेड्यूला में धंसा रहा करता है। ठीक, रीनल कार्पस्कुलस कहां पर मिलता है? तो ये वृक्क के कार्टेक्स पार्ट पर मिलता है। अच्छा, जो लूप ऑफ हेनले या रीनल कार्पस्कुलस ये देख रहे हैं, ये वृक्क नलिका के पार्ट हैं और वृक्क के अंदर ये रहते हैं। तो लूप ऑफ हेनले कहां पर मिलेगा? मेड्यूला में मिलेगा। रीनल कार्पस्कुलस कहां पर मिलेगा? कॉर्टेक्स पर मिलेगा। नेक्स्ट है द मेजॉरिटी ऑफ नेफ्रॉन, मतलब ज्यादातर नेफ्रॉन कैसे होते हैं? तो कॉर्टिकल हुआ करते हैं। ठीक, कॉर्टिकल नेफ्रॉन होते हैं, ज्यादातर नेफ्रॉन जो होते हैं वो कॉर्टिकल नेफ्रॉन होते हैं। नेक्स्ट है short Henle loop. Short Henle loop किस में मिलता है? तो कॉर्टिकल नेफ्रॉन पर ही शॉर्ट हेनले लूप मिलता है। Tarsus of bordered pit, tarsus of bordered pit ये पेक्टिन का होता है। The region between base of coleoptile and origin of scutellum is known as. Scutellum ये एक बीजपत्री पौधों पर मिलता है। ठीक, तो region between base of coleoptile and region and origin of scutellum is known as, तो इसे क्या कहेंगे? इसे हम मिसोकोटाइल कहेंगे। नेक्स्ट है कोप्रोफिलस फंगस। कोप्रोफिलस फंगस कौन सा है? तो पेजीजा नाम का फंगस जो है वो कोप्रोफिलस फंगस है। ठीक, और इसको हम कप फंजाई भी कहते हैं। नेक्स्ट है in Puccinia graminis sexual reproduction occurs by. Puccinia graminis पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके द्वारा होता है? तो स्पर्मेटाइजेशन प्रक्रिया के द्वारा होता है। पाइनस सीड में बीजपत्र कितने होते हैं? तो 8 से 14 बीजपत्र होते हैं और इसको हम पॉलीकॉटिलिडनस कंडीशन कहते हैं। Term cell membrane, cell membrane term को किसने दिया है? तो नागेली एंड क्रैमर ने दिया है। प्लाज्मा लेमा शब्द को किसने दिया है? तो प्लोव ने दिया है। ठीक, नेक्स्ट है selectively permeable for solutes, selectively permeable for solutes but semi permeable for water कौन होते हैं? तो ये बायोमेम्ब्रेन्स होती हैं। Organelles like plastids, mitochondria, peroxisome and glyoxysome are not a part of, ये सब किसके पार्ट नहीं है? तो ये एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के पार्ट नहीं है। अभी हम बताए दे रहे हैं जो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के पार्ट हैं, बस उनको याद कर लीजिए। इसके बाद जो मिले दूसरे वो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के पार्ट नहीं होंगे। तो E R Golgi complex, E R Golgi complex और लाइसोसोम और वैक्यूल ये किसके पार्ट है? तो ये एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के पार्ट होते हैं, ये एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के पार्ट हैं। और इनको याद करने के लिए ये हमने ट्रिक बनाई है ये, अरे गोलुआ सुसाइड मत कर बैकल।
ये सब क्या है? एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के पार्ट हैं। अरे का एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोलुआ से गॉल्जी बॉडी, सुसाइड से सुसाइड बैग अर्थात लाइसोसोम, और बैकल से क्या है? वैक्यूल। तो ये एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के क्या हैं? ये ये सेल ऑर्गेनली हैं, पार्ट हैं उनके। नेक्स्ट है E R absent in, E R किस में एब्सेंट होता है? तो एग में, मैच्योर आरबीसी भी, इनमें ई आर नहीं पाया जाता है। S E R commonly found in, मतलब स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम सामान्यतः किस में मिलता है? तो ल्यूकोसाइट्स में मिलता है। S E R consist mainly of, मतलब स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मुख्यतः काहे का बना होता है? तो वेसिकल्स और ट्यूब्यूल्स का बना होता है। Rough endoplasmic reticulum is mostly made of, मतलब रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम किसका बना होता है? तो ये सिस्टर्नी का बना होता है। Cytochrome P four fifty, cytochrome P four fifty, इसको हम सिप कहते हैं, सिप फोर फिफ्टी रिलेटेड विद, ये काहे से रिलेटेड है? तो ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से रिलेटेड है। Convex side of Golgi body, Golgi body का जो उत्तल सतह होता है वो क्या कहलाता है? तो उसे हम फार्मिंग फेस या सिस फेस कहते हैं। क्या कहते हैं? फार्मिंग फेस या सिस फेस कहते हैं। और जो अवतल सतह होता है गाल्जी बॉडी का, मतलब कॉनकेव साइड जो होता है वो मैच्योरिंग फेस या ट्रांस फेस कहलाया करता है। नेक्स्ट है in mycobacterium and nocardia cell wall contains long chain fatty acids called, मतलब माइकोबैक्टीरियम एंड नोकार्डिया की जो कोशिका भित्ति होती है उसमें लॉन्ग चेन फैटी एसिड्स मिलते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? तो उन्हें माइकोलिक एसिड्स कहते हैं। Next in hydra sperms and ova are formed from, hydra में स्पर्म एंड ओवा काहे से बनते हैं? तो इंटरस्टिटियल सेल्स या अंतराली कोशिकाओं से बनते हैं। Hydra was first described by, hydra को सबसे पहले किसने डिस्क्राइब किया? तो ट्रेम्बले ने डिस्क्राइब किया था। नेक्स्ट है internal cavity in body of hydra is coelenteron. तो ये जो कैविटी होती है हाइड्रा के बॉडी पर वो सिलेंट्रॉन है। तो ये क्या है? ये communicated with outside by mouth only, मतलब इसका जो संचार होता है, कम्युनिकेशन होता है, वो आउटसाइड की तरफ वो केवल मुंह के द्वारा होता है। कुल मिला कहने का मतलब है कि इसमें केवल एक छिद्र पाया जाता है जिसे मुंह कहते हैं, एनस इसमें नहीं पाया जाता है। Hydra can suddenly contract its body due to contraction in, hydra अपनी बॉडी को सडनली कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है।
किसके कारण? तो एपिथेलियो मस्कुलर सेल्स के कारण ऐसा कर सकता है। Battery located in tentacles of hydra are group of, का है ग्रुप होता है? तो फंक्शनल नीडोब्लास्ट का ग्रुप होता है battery. Most complicated nematocysts of hydra are, hydra का जो मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड निमेटोसिस्ट है वो कौन सा है? तो पेनेट्रेंट्स है। नेक्स्ट है leech like locomotion in hydra is, hydra में जो लीच लाइक लोकोमोशन होता है वो क्या कहलाता है? तो उसे हम लूपिंग कहते हैं। नेक्स्ट है glutathione is a chemical released from, कहाँ से रिलीज्ड होता है ग्लूटाथियान केमिकल? तो ये प्रे टिश्यू से रिलीज्ड होता है। Thank you for watching.